Hello friends, welcome to my channel The Cricket Solutions. The Cricket Solutions में आपके खुद के चैनल में आपका बहुत हार्दिक स्वागत है। अब आज की वीडियो का टॉपिक मैं आपको बताऊंगा और जो मुझे 100% श्योर हूं मैं कि आप, आप सा, सारे एक्साइटेड रहेंगे पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर वीडियो देखने के लिए, क्योंकि मुझे इसके बारे में ईमेल्स और इसके बारे में मुझे कमेंट्स बहुत सारे आए हैं। तो आज का टॉपिक है visa to play club cricket in Australia. तो चलो आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले वीडियो शुरुआत करने के पहले ये कहना चाहूंगा कि आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, और अगर ये वीडियो अगर आपको थोड़ी भी पसंद आई तो लाइक जरूर करिए। और सब्सक्रिप्शन मैंने इसलिए कहा है कि ताकि आने वाले टाइम पे जो भी मैं कंटेंट आपके लिए बनाऊंगा वो आप मिस ना करें। तो चलो शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहला तो हमको देखना है कि इसकी कैटेगरी क्या होगी। तो कैटेगरी जो है, बहुत सारे लोग ना कंफ्यूज होते हैं सब क्लास 421 और 408 में। तो सब क्लास 421 जो है टेम्पररी एक्टिविटी का, तो वो ऑलरेडी ऑस्ट्रेलिया इमिग्रेशन ने बंद कर दिया है। तो अगर आपको अभी अगर ऑस्ट्रेलिया में अगर क्रिकेट खेलने जाना है तो it has to be temporary activity sub class 408। ये याद रखिए 408 एंड not अ 421। तो वो पर्टिकुलर वीजा है जिसके लिए आपको एप्लीकेशन uh, करना पड़ेगा। तो I hope ये ये इंफॉर्मेशन क्लियर है कि आपको कौन सी वीजा कैटेगरी अप्लाई करनी है। अब इसमें uh, इसका ड्यूरेशन क्या होता है? इसका ड्यूरेशन जो है उसमें दो तरीके। एक तो अगर आपको कोई क्लब मिला है जिन्होंने कहा कि आपको उनको दो साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट करना है, तो वो दो साल का मैक्सिमम पीरियड है, वो पर्टिकुलर जो वीजा है आपका वैलिड और रह सकता है और आप ऑस्ट्रेलिया में दो साल के लिए वहां रह सकते हो। लेकिन यूजुअल केसेस में हमने देखा है कि कोई भी क्लब दो साल की कमिटमेंट, इतनी लंबी कमिटमेंट नहीं लेता, क्योंकि ओवरसीज प्लेयर का एक कैसे होता है कि अगर उसने परफॉर्म किया तो ठीक है, वो उसको रिटेन कर लेंगे, अगर नहीं किया तो फिर दे दे गेट ब्लॉक्ड कि you know overseas player हमारा परफॉर्म नहीं कर रहा है और अब हम ला भी नहीं पाएंगे क्योंकि हम लोग ने उनको दो साल की ऑलरेडी कमिटमेंट दी है। तो ड्यूरेशन जो इसका होता है that is two years या फिर जो एक सर्टन कॉन्ट्रेक्चुअल पीरियड है वो वाला, ठीक है। तो वीजा कैटेगरी क्या है, फोर जीरो एट, ड्यूरेशन क्या है टू इयर्स मैक्सिमम या फिर uh, जो भी एक कॉन्ट्रेक्चुअल पीरियड है वो। तो अब चलते हैं कि ये वीजा के ऊपर आप क्या कर सकते हो और क्या नहीं कर सकते हो। तो जैसे for example XYZ cricket club ने आपको एक्चुअली ये पर्टिकुलर वीजा स्पॉन्सर किया है, तो आप उसके अलावा, because वो आपका एम्प्लॉयर है, आप किसी और के लिए काम नहीं कर सकते। तो जैसे एक्सवाईजी क्रिकेट क्लब के साथ आपका कॉन्ट्रैक्ट है तो आप एक्सवाईजी क्रिकेट क्लब के लिए ही खेल सकते हो, और अगर अगर आपके पास कोचिंग क्वालिफिकेशन है तो आप उनके लिए कोच भी कर सकते हो। ये तो हो गई पहली चीज। दूसरी चीज, बहुत सारी फैसिलिटीज है, जैसे एकोमोडेशन हो गया, फ्लाइट फेयर हो गया, देन इंश्योरेंस हो गया, medical insurance I am talking about, फिर खाना हो गया, लोकल ट्रांसपोर्ट हो गया, आपको कार अगर चाहिए तो कार हो गई। उसके अलावा अगर आपको मैच फीस भी चाहिए तो मैच फीस आप इस पे एक्चुअली ऑफिशियली ले सकते हो और जिसका टैक्स आपको रेगुलरली वहां पे ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट को भरना होता है। ये हो गई दो चीजें। तीसरी चीज, आप कोई भी, जैसे फॉर एग्जांपल आपका जो ये पर्टिकुलर वीजा है वो टेम्परेरी एक्टिविटी स्पोर्ट्स के सब कैटेगरी में आता है, ठीक है ना, 408 वाला जो है, तो आप वो आपके पर्टिकुलर क्लब के अलावा और क्रिकेट के अलावा आप कोई भी काम वहां नहीं कर सकते। जैसे मतलब आप कहेंगे कि मैं पार्ट टाइम के लिए कहीं मैकडोनल्ड्स में जॉब कर लेता हूं, तो वो आप नहीं कर सकते, उसके लिए आपका वीजा वैलिड नहीं है। और अगर आप वो करते हो कि अगर पकड़े गए तो there will be a very very big difficulty. तो आज की वीडियो में हमने, हमको ये पता चल गया है ऑलरेडी कि वीजा कैटेगरी होती है 408, उसका ड्यूरेशन होता है 2 साल या फिर जो भी एक कॉन्ट्रेक्चुअल पीरियड है वो, और आप क्या चीजें कर सकते हैं और क्या चीजें नहीं कर सकते, ठीक है ना। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो इसको लाइक जरूर करिए और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बिकॉज नेक्स्ट वीडियो मैं ला रहा हूं आपके लिए जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि ये वीजा जो होता है वो एप्लीकेशन के साथ इसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं और ये वीजा प्रोसेस किया कैसे जाता है, right. Thank you very much for watching this video. जय हिंद।